पहले भारतीय अभिनेता, ध्यान रखिएगा अभिनेता मैं बोल रहा हूँ, परंतु दूसरे भारतीय पहले अभिनेता केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हैं। आपको कमेंट में यह बताना है कि अश्विनी वैष्णव के पास और कौन सा एक इंपॉर्टेंट मंत्रालय भी है, ये बताना है आपको। चौथा होगा वो 2030 में विंटर ओलंपिक। तो और आपको कमेंट में यह बताना है, हम लोगों ने विंटर सॉरी summer Olympic के बारे में पढ़ा है कि फ्रांस के पेरिस शहर में तीसरी बार ओलंपिक हो रहा है summer Olympic. तो कब कब हुए हैं summer Olympic, और यह जो है 100 साल बाद summer Olympic हो रहा है फ्रांस के पेरिस में, 100 साल बाद। जय हिंद। Study basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करते चलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो इंपॉर्टेंट सेशन। पहला प्रश्न है, international committee international Olympic Olympic committee की सदस्यता किसे मिली है? तो भारत की पहली महिला बन गई है, पहले महिला तो पहले ही बनी है, दूसरी बार इनका सिलेक्शन हुआ है नीता अंबानी जी का। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी में सदस्यता के रूप में नीता अंबानी सदस्य बन गई और भारत की पहली महिला भी बनी थी। इन्हें 2016 में भी रियो ओलंपिक के समय इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की सदस्यता मिली थी। और तो इस तरह से याद रखिएगा, नीता अंबानी पहली महिला है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की सदस्य बनने वाली। और paris Olympic जो है 26 जुलाई से 11 अगस्त तक चलेगा। 26 जुलाई से स्टार्ट हो गया है, 11 अगस्त तक चलेगा। तो इस समय भी नीता अंबानी जी को इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का सदस्य बनाया गया है। इंटरनेशनल इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की स्थापना 23 जून अठारह सौ चौरानवे में, 23 जून अठारह सौ चौरानवे में हुई थी। किसके द्वारा? तो पियरे डे कॉर्बोटिन के द्वारा हुई थी। तो आपको कमेंट में यह बताना है कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाते हैं, इंटरनेशनल ओलंपिक डे हम लोग कब सेलिब्रेट करते हैं, किस तारीख को। और इसका जो मुख्यालय है, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का मुख्यालय लुजाने स्विट्जरलैंड में है। ये लुजाने जो शहर है स्विट्जरलैंड में है और यहाँ इसका मुख्यालय। तो आपको कमेंट में ये आंसर बताना है कि इंटरनेशनल इंटरनेशनल ओलंपिक दिवस कब हम लोग मनाते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल हो गया है अहोम मोइदम। अहोम मोइदम को शामिल कर लिया गया है विश्व धरोहर सूची में, यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में ये इमेज है। इसके बारे में हम लोगों ने कुछ दिन पहले के वीडियो में पढ़ा था कि इसे शामिल करने की सिफारिश की गई है। अब इसे जो छियालीसवां बैठक दिल्ली में हो रहा है, इक्कीस जुलाई इकतीस अगस्त जुलाई इकतीस जुलाई तक यह बैठक चलेगी। छियालीसवां बैठक यूनेस्को का जो छियालीसवां बैठक है इक्कीस जुलाई से इकतीस जुलाई तक चलेगी। तो यह बैठक चल रहा है, उसी समय इसे लिस्ट में शामिल करने की घोषणा कर दी गई है। इस तरह से भारत में अब को टोटल तैंतालीस forty three world heritage site हो गए हैं।
43। अब तक कुछ दिन के पहले वीडियो में, दो चार दिन पहले हम लोगों ने वीडियो में पढ़ा था 42 और कंप्लीट हम लोगों ने देखा था उस वीडियो में, उसके बारे में मैं यहाँ बताऊंगा, उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। तो इस तरह से ध्यान रखिएगा 43 वर्ल्ड हेरिटेज साइट हो गए हैं भारत में। और ये ध्यान रखिएगा जो अहोम मोइदम को शामिल कर लिया गया है तो उत्तर पूर्वी राज्य का पहला सांस्कृतिक कैटेगरी में शामिल करने वाला यह पहला वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। तीन कैटेगरी में शामिल किया जाता है, कल्चरल यानी कि सांस्कृतिक, एक नेचुरल यानी कि प्राकृतिक, या मिक्स यानी कि संयुक्त रूप से। तो कल्चरल साइड में, कल्चरल कैटेगरी में शामिल होने वाला उत्तर पूर्वी राज्य का पहला वर्ल्ड हेरिटेज साइट है अहोम मोइदम। और 46वीं बैठक में ये इसकी फैसला लिया गया है। और ये ध्यान रखिएगा चराईदेव जिला क्या है, कहाँ स्थित है, तो असम स्टेट के चराईदेव, चराईदेव जिला में यह अहोम मोइदम स्थित है। अहोम मोइदम क्या है, तो जिस तरह से मिस्र में ये चराईदेव है, मिस्र में जो पिरामिड होते हैं उसी तरह का ये काम करता है, इसी तरह का यह है। यानी कि अहोम साम्राज्य से संबंधित असम के जो अहोम साम्राज्य थे, अहोम जो राजवंश थे उससे संबंधित उसके राजवंश के ये कब्रगाह है, समझ लीजिए इस क्षेत्र में कब्रगाह है। उस राजा के जो भी मृत्यु होती थी इसमें बड़ा सा टीला बनाकर इसके अंदर उनके सामान के साथ उनके शव को रखा जाता था इसमें अंदर। तो ये बड़ा सा टीला है और जितनी बड़ी शख्सियत होती थी उतना बड़ा टीला होता था। अगर राजा की महाराजा की मृत्यु हुई तो वो टीला बड़ा होता था। इस तरह से ये इंपॉर्टेंट है, इस तरह से ये रास्ता बना हुआ है, इस तरह से ये दिखता था, देख लीजिए इसे थोड़ा इम्पोर्ट और भी थोड़ा समझ लेते हैं। तो 46वीं बैठक में लिया गया फैसला, तो ये भी ध्यान रखना है हमें। 46वीं बैठक जो दिल्ली में हो रही है, तो भारत में पहली बार वर्ल्ड हेरिटेज साइट की बैठक हो रही है दिल्ली में, पहली बार यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की कमेटी की बैठक पहली बार हो रही है। कौन सी बैठक है? 46वीं बैठक। कहाँ हो रही है? तो दिल्ली में हो रही है। दिल्ली में कहाँ? भारत मंडपम में, भारत मंडपम। इसका उद्घाटन किसने किया था? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया था। 23 जुलाई के वीडियो में हम लोग इसके बारे में पढ़ा था। आदर्श वाक्य क्या था? सह नौ यश, यानी कि हमारा गौरव बढ़े। और यह किस उपनिषद से लिया गया था? सह नौ यशो को, यशा को, तो तैत्तिरीय उपनिषद में। इससे बारे हम लोगों ने तेईस जुलाई, तेईस जुलाई 2024 के वीडियो में हम लोग पढ़ा था, अभी 4 दिन पहले के वीडियो में। तो इस और जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट मीटिंग जो कमेटी की बैठक हो रही है, इसका लोगो क्या रखा गया है इस बार का 46वीं बैठक का? तो हम्पी स्मारक को, जो कि कर्नाटक में स्थित है, और 1986 में इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था, हम्पी, हम्पी स्मारक को। और हम्पी, और हम्पी का ही एक मंदिर है विरूपाक्ष टेम्पल, विरूपाक्ष मंदिर, जो कि विष्णु भगवान को समर्पित है, सॉरी शिव भगवान को समर्पित है, इसे भी ध्यान रखना है हमें। तो कितनी कैटेगरी में शामिल किया जाता है? कल्चरल, नेचुरल और मिक्स। तो भारत में अब कल्चरल कैटेगरी में कितने हो गए? पैंतीस, पैंतीस कल्चरल कैटेगरी में, नेचुरल में सात हैं और मिक्स में एक है। मिक्स में कौन सा है? तो कंचन कंचनजंगा नेशनल पार्क जो सिक्किम में स्थित है, इसे 2016 में शामिल किया गया था। तो इसका मैं लिंक, लिंक दे दूंगा इस वीडियो का, 23 जुलाई के वीडियो का, तो उसे आप लोग देख लीजिएगा। 23 जुलाई के वीडियो में कंप्लीट डिटेल हम लोगों ने समझा था, कौन कौन से सात नेचुरल साइट कौन कौन से हैं, मिक्स कौन सा है, कल्चरल साइट कौन कौन सा है और सबसे अधिक कहाँ है नेचुरल साइट्स। तो इसके बारे में नेचुरल साइट बोलते हैं world heritage, world heritage site सबसे ज़्यादा कहाँ है, किस स्टेट में है, किस कंट्री में है, तो उस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा, तो आप लोग को डिटेल फिर से रिकॉल हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। हाँ, ये देखिए न्यूज़ है, द हिंदू का ये न्यूज़ है, स्क्रीनशॉट है। असम चराईदेव मैदान, असम का चराईदेव मैदान, ये मैंने स्पेलिंग लिखा था, जिला का नाम है चराईदेव, असम का चराईदेव मैदान यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में शामिल। तो तैंतालीसवां या तैंतालीसवां इसे शामिल किया गया है। इसे भी ध्यान रखिएगा, 2024 में किसे किसे शामिल किया जा रहा है, 2023 में किनको शामिल किया गया था। प्रश्न यहाँ से भी बनता है कि 2023 में कितने वर्ल्ड हेरिटेज साइट भारत से शामिल हुए थे और 2024 में कितने शामिल हुए थे। इस तरह से प्रश्न बनता है, 2023 में कितने, 2024 में कितने, कौन कौन तो पूछता ही है अगर ऑप्शन में रहा, ये तो यूनिक्स अलग से पूछता क्वेश्चन बनता है। 2023 में कितने वर्ल्ड हेरिटेज साइट को शामिल किया गया था भारत की, भारत से, इस तरह का प्रश्न भी बनता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है खान क्वेस्ट। खान क्वेस्ट क्या है 2024, ये क्या है? तो यह एक बहुराष्ट्रीय संयुक्त सैन्य अभ्यास है, सैन्य अभ्यास है। इसका आयोजन मंगोलिया की राजधानी उलेन बटोर में किया जा रहा है। 2024 में बहुराष्ट्रीय संयुक्त सैन्य अभ्यास है, इसमें भारत भी पार्टिसिपेट कर रहा। भारत का मद्रास रेजिमेंट इसका नेतृत्व कर रहा, नेतृत्व कर रहा है, इसे भी ध्यान रखिए। कौन सा रेजिमेंट? मद्रास रेजिमेंट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कारगिल विजय दिवस कब मनाते हैं? तो कारगिल विजय दिवस 26 जुलाई को मनाते हैं। 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस मनाते हैं और यह 25वां संस्करण है, 25वां वर्षगांठ है कारगिल विजय दिवस का, 25वां वर्षगांठ है। और यह कारगिल कब युद्ध हुआ था? 1999 में, 1999 में कारगिल युद्ध हुआ था पाकिस्तान के साथ में, पाकिस्तान के अगेंस्ट के साथ। तो आर्मी ने कारगिल युद्ध में कौन सा ऑपरेशन चलाया था? तो आर्मी ने चलाया था operation Vijay. Operation Vijay army ने चलाया था। और ऑपरेशन सफ़ेद सागर किसने चलाया था? तो ऑपरेशन सफ़ेद सागर ऑपरेशन भारतीय एयरफोर्स ने चलाया था। ऑपरेशन सफ़ेद सागर, सफ़ेद सागर किसने चलाया था? तो भारतीय एयरफोर्स द्वारा यह ऑपरेशन चलाया गया था कारगिल युद्ध में, इसे भी ध्यान रखना है।
और एयरफोर्स द्वारा यह ऑपरेशन चलाया गया था। और इस समय 26 जुलाई को जो पच्चीसवां वर्षगांठ मनाया जा रहा था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा सिंकुला सिंकुला टनल प्रोजेक्ट का विस्फोट करके उद्घाटन कर दिया गया है। सिंकुला प्रोजेक्ट टनल यह सबसे अगर बनकर तैयार हो जाता है तो सबसे ऊंचाई पर स्थित यह टनल होगा। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, चलिए ओलंपिक का कंप्लीट 2034 तक का लिस्ट आ गया है, तो ये लिस्ट आपके सामने कंप्लीट सा है। समर ओलंपिक और विंटर ओलंपिक दोनों का है। तो 2024 में यह जो हो रहा है यह कौन सा है, तो समर ओलंपिक है। यह एस में लिख रहा हूँ, समर के लिए एस में लिख रहा हूँ, समर ओलंपिक है। ये 2026 है, यहाँ जीरो छूट गया है, 2026 है। 2026 कहाँ होगा, तो मिलान और कोर्टिना इटली में। यह विंटर ओलंपिक है। विंटर को मैं डब्लू से लिख रहा हूँ, विंटर ओलंपिक है। इसे याद करने में आपको सुविधा होगा कि 2024, 2026 का विंटर ओलंपिक मिलान और कोर्टिना इटली में, 2028 का समर ओलंपिक लॉस एंजल्स में, 2030 का विंटर ओलंपिक अल्प्स फ्रांस में ही आयोजित होगा, 2030 का विंटर ओलंपिक भी। 2032 का समर ओलंपिक, 2032 का समर ओलंपिक कहाँ आयोजित होगा, तो ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में। 2034 का winter Olympic Salt Lake City America में, यूएसए में आयोजित होगा। तो इसे भी ध्यान रख लीजिएगा, कौन सा ओलंपिक, कौन सा ओलंपिक कहाँ आयोजन हो रहा है, यहाँ से प्रश्न बन बनते हैं इस तरह से। तो कंप्लीट लिस्ट मैंने यहाँ दे दिया, इसे भी आप लोग ध्यान कर लीजिएगा। और फ्रांस में जो विंटर ओलंपिक जो आयोजन 2030 में होगा, तो इसके पहले तीन ओलंपिक विंटर ओलंपिक आयोजन हो चुका है। विंटर ओलंपिक की शुरुआत 1924 में हुई थी और पहला विंटर ओलंपिक फ्रांस में ही हुआ था। तो फ्रांस में कब कब हुआ है विंटर ओलंपिक? 1924, 1968, 1992, 1992, 1968 यानी 1968, 1992, 1992 विंटर ओलंपिक हो चुका है। और चौथा होगा वो 2030 में विंटर ओलंपिक। तो और आपको कमेंट में यह बताना है, हम लोगों ने विंटर सॉरी समर ओलंपिक के बारे में पढ़ा है कि फ्रांस के पेरिस शहर में तीसरी बार ओलंपिक हो रहा है समर ओलंपिक। तो कब कब हुए हैं समर ओलंपिक? और यह जो है 100 साल बाद समर ओलंपिक हो रहा है फ्रांस के पेरिस में, 100 साल बाद। तो ये बताना है आपको कमेंट में कि समर ओलंपिक फ्रांस के पेरिस शहर में कब कब आयोजित हुए हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। इसे भी ध्यान रखना है कि विंटर ओलंपिक कब स्टार्ट हुआ था, 1924 में। पहला विंटर ओलंपिक कहाँ आयोजन कहाँ हुआ था, तो फ्रांस के फ्रांस में हुआ था। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है रोला, रोनाल्ड आई रोज जूनियर, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ये कौन है? <clears throat> ये कौन है? तो ये हैं रोनाल्ड एल रोज जूनियर। ये यूएसए की यानी कि अमेरिका के सीक्रेट सर्विस है, सीक्रेट सर्विस से सर्विस के इनको कार्यवाहक प्रमुख बनाया गया है, यानी कि एक्टिंग चेयरपर्सन बनाया गया है। और इन्होंने किसका स्थान लिया? किम्बर्ली चीटल का, किम्बर्ली चीटल का स्थान लिया है। पूर्व राष्ट्रपति, यूएसए के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर जो अभी हमला हुआ था, उसमें सुरक्षा की गलती के कारण, सुरक्षा में जो गलती हुई है उनकी सुरक्षा में, तो उसको जिम्मेदारी लेते हुए किम्बर्ली चीटल ने इस्तीफा दे दिया है अपने पद से। उसके बाद इन्हें रोना, रोनाल्ड एल रोज जूनियर को कार्यवाहक प्रमुख बनाया गया है सीक्रेट सर्विस का। और ये सर्विस है सीक्रेट सर्विस यूएसए का, यह सरकारी संस्था है। इसका काम क्या है? तो यूएसए के जो इम्पोर्टेंट लोग हैं, जो बिजनेसमैन होंगे, जो नेता होंगे, उनको सुरक्षा प्रदान करना है इनका, इसका काम। यह एक सरकारी एजेंसी है, इसे भी ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक भी करते चलिएगा। चलिए नाइन्टी जीरो एफ एम ये क्या है? Nine zero point zero F M ये क्या है? तो यह एक भारत में पच पाँच सौवां पाँच सौवां पाँच सौ रैंक का सामुदायिक रेडियो स्टेशन स्थापित किया गया है ऐजोल में। ऐजोल किसकी राजधानी है? यह मिजोरम की राजधानी है। ऐजोल मिजोरम की राजधानी है, यहाँ स्थापित किया गया है सामुदायिक रेडियो स्टेशन। पाँच सौवां रैंक का, पाँच सौवां है, पाँच सौ क्रम का है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाता है। किस तरह का है? तो communal community radio station, community radio station या, या फिर सामुदायिक रेडियो स्टेशन। केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री कौन है? तो अश्विनी, अश्विनी वैष्णव है, जो कि उड़ीसा से बिलोंग करते हैं। केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हैं। आपको कमेंट में यह बताना है कि अश्विनी वैष्णव के पास और कौन सा एक इंपॉर्टेंट मंत्रालय भी है, ये बताना है आपको। रेडियो स्टेशन का नाम क्या रखा गया? रेडियो स्टेशन जो पॉइंट है उसका नाम रखा गया नाइन्टी पॉइंट जीरो एफ एम, जो सामुदायिक रेडियो स्टेशन है, कम्युनिटी रेडियो स्टेशन। इसका नाम इंग्लिश में अगर कहेंगे तो कम्युनिटी रेडियो स्टेशन, हिंदी में सामुदायिक रेडियो स्टेशन। कहाँ? तो आइजोल में, मिजोरम की राजधानी आइजोल में खोला गया है। किनके द्वारा उद्घाटन किया गया, घोषणा की गई है? अश्विनी वैष्णव द्वारा, केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री। आपको कमेंट में यह बताना है कि अश्विनी वैष्णव के पास कौन सा मंत्रालय, बहुत ही इंपॉर्टेंट मंत्रालय उनके पास है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है customise gold coin. Customise gold coin क्या है? कस्टमाइज गोल्ड कॉइन एक पुरस्कार है। ये इस पुरस्कार, पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय अभिनेता बन गए हैं शाहरुख खान। पहले भारतीय अभिनेता, ध्यान रखिएगा अभिनेता मैं बोल रहा हूं, परंतु दूसरे भारतीय, पहले अभिनेता परंतु दूसरे भारतीय बने हैं इस पुरस्कार से सम्मानित होने वाले। तो पहले भारतीय कौन है? महात्मा गांधी जी। महात्मा गांधी जी को ये पुरस्कार मिल चुका है। उसके बाद दूसरा भारतीय हो गए शाहरुख खान, परंतु पहले भारतीय हो गए, पहले भारतीय अभिनेता हो गए हैं शाहरुख खान, और पहले भारतीय महात्मा गांधी जी। यह पुरस्कार जो है ग्रेविन म्यूजियम पेरिस द्वारा दिया जाता है। ग्रेविन म्यूजियम पेरिस, पेरिस में स्थित है, इसके द्वारा दिया जाता है। और ग्रेविन म्यूजियम पेरिस, जो पेरिस का यह म्यूजियम है, संग्रहालय है, यह मोम की मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है। मोम की मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है। जो वर्ल्ड के, दुनिया की जो महान हस्तियाँ होती है, उनकी मोम की मूर्तियाँ इस म्यूजियम में बनाई हुई है, रखी हुई है। तो महात्मा गांधी और शाहरुख खान की मूर्ति भी, मोम की मूर्ति, मोम की मूर्ति यहाँ बनी हुई है। ये देखिए, ये इमेज है, ये गोल्ड कॉइन है। Gold coin, customise gold coin से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय अभिनेता शाहरुख खान, ये गोल्ड कॉइन इनको सम्मानित किया गया, मिला है। और ये न्यूज भी देख लीजिए, ये द हिंदू का स्क्रीनशॉट है। शाहरुख खान को पेरिस म्यूजियम कस्टमाइज गोल्ड सिक्का से पाने वाले पहले भारतीय से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय अभिनेता ये बने हैं। तो ये द न्यूज़ का, द हिंदू का न्यूज़ है। चलिए आज के लिए इतना ही। सेशन कैसा रहा कमेंट में अपने विचार जरूर रखिएगा। मिलते हैं फिर नई वीडियो में, आप सबकी सफलता की मंगल कामना के साथ। तब तक जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद, जय हिंद।